HDFC bank का अगर आपको IFSC code और अकाउंट नंबर दोनों जानना है तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। कहीं पर भी वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो को देखिए। और जो मैं प्रोसेस इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ वही वाला अगर आप प्रोसेस करते हैं तो आपको 100 परसेंट जान जाइए कि आपका अकाउंट नंबर और IFSC code दोनों ही आपको पता चल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं किस तरह से क्या करना होगा आपको।
सबसे पहले यहाँ पर जो सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा है, यहाँ पर सब्सक्राइब लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन बेल दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे इस पर दोबारा आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं ऑल। तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा, ऑल वाले ऑप्शन पर। जैसे ऑल वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपका काम जो है हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर तरफ एक ऑप्शन दिखा गया है मोर वाला ऑप्शन। मोर वाला ऑप्शन जो लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही इस पर मोर वाला ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब आपको क्या करना है, दोबारा यहाँ पर देख सकते हैं कि मोर वाला ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर दोबारा इस मोर वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करते हैं अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं Paytm link. तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। Paytm link पर जैसे ही आप यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करते हैं इस लिंक पर, यहाँ पर Paytm का जो लिंक है, यहाँ पर इस लिंक पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो रिडायरेक्ट हो जाएगा आपको प्ले स्टोर में। आपको यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको अपना जो Paytm ऐप्स है उसे इंस्टॉल करने के लिए कहा जाएगा। यहाँ पर आपको एक इंस्टॉल लिखा होगा, इंस्टॉल वाला जो इस तरह से देख सकते हैं अपडेट लिखा हुआ है, यहाँ पर इंस्टॉल लिखा होगा आपका। तो इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो Paytm जो ऐप है वो इंस्टॉल होना चालू हो जाएगा, डाउनलोड होना चालू हो जाएगा। जैसे ही डाउनलोड हो जाता है उसके बाद आपको यहाँ पर ओपन लिखा होगा, इसी जगह पर आपको यहाँ पर दोबारा यहाँ पर ओपन लिखा होगा, तो ओपन वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही ओपन वाला ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं तो आपका जो Paytm ऐप्स है वो ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं इस तरह से ओपन होगा। यहाँ पर आपको इस तरह से प्रोसेसिंग होने के बाद आपका जो Paytm ऐप है ओपन हो रहा है। जैसे Paytm ऐप ओपन हो रहा है, यहाँ पर आपको अपना नंबर को सिलेक्ट करना है। नंबर जो सिलेक्ट करना है आपको अपना जो भी बैंक के साथ लिंक है वही नंबर आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं नंबर जो मेरा बैंक के साथ लिंक है उसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर कुछ परमिशन मांगा जाता है, जैसे यहाँ पर फ़ोन कॉल का परमिशन मांग रहा है तो परमिशन दे देते हैं। उसके बाद यहाँ पर एसएमएस का परमिशन मांग रहा है तो परमिशन दे देते हैं। और उसके बाद आपको दोबारा एक लोकेशन का परमिशन मांग रहा है तो पहला वाला ऑप्शन जो है इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद आपका जो भी परमिशन है दे देने के बाद यहाँ पर एक आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी को फिल नहीं करना है, नहीं तो आपको फिल अगर नहीं होता है तो आपको फिल कर ले के आपको प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ही सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, अब आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा।
यहाँ पर मैंने पहले, इससे पहले मैंने लॉगिन कर चुके हैं। अगर आपने लॉगिन नहीं किए हैं तो आपको इस तरह का इंटरफेस थोड़ा सा चेंज देखने को मिलेगा। तो जो मैं प्रोसेस दिखा रहा हूँ वही प्रोसेस आपको करना है, बस आपको कुछ नहीं करना है, बस आपका जो प्रोसेस है सेम करना है, आपका काम हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है,
ऊपर तरफ आपको जो यहाँ पर प्रोफाइल वाला ऑप्शन दिख रहा है, इसमें यहाँ पर प्रोफाइल वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे प्रोफाइल वाला ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं तो इस तरह से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे तरफ आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं UPI and payment settings. तो यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग जो लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट इंटरफेस आपको इस तरह से प्रोसेसिंग होने के बाद एक नया इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ा सा जो प्रोसेस है सेम होगा, मगर जो ये यहाँ पर देख रहा है यहाँ पर थोड़ा सा अलग है, क्योंकि मैंने इससे पहले सब कुछ प्रोसेस कर चुका हूँ। तो यहाँ पर आपको जो प्रोसेस करना है वो आप सबसे पहले देख लीजिए। यहाँ पर जो लिखा हुआ देख सकते हैं ऐड बैंक अकाउंट, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ऐड बैंक अकाउंट। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट यहाँ पर क्या होगा, इस तरह से प्रोसेसिंग होगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर तरफ आप देख सकते हैं लिखा हुआ इंटर द बैंक नेम, यहाँ पर आपको अपना जो बैंक का नाम है वो यहाँ पर सर्च कर लेना है। तो फ्रेंड्स अपना अपना बैंक का नाम यहाँ पर जो है सर्च कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए आपको मैं दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स कि आपको अपना बैंक का जो नाम है सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए यही वाला मेरा बैंक है, तो इस बैंक को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। इस बैंक को मुझे ऐड करना है, इसका अकाउंट नंबर निकालना है। और तो आपको क्या करना है, इस बैंक पर क्लिक करते हैं और जैसे प्रोसेसिंग होता है, प्रोसेसिंग जैसे कंप्लीट होगा तो आपका जो ये बैंक है वो आपका अकाउंट इस Paytm में ऐड हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ प्रोसेसिंग होने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर नीचे तरफ आपका जो बैंक अकाउंट है वो लिंक हो जाएगा आपका बैंक। जैसे ही लिंक हो जाता है उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इसे बैंक पर क्लिक करना है। इसी बैंक पर जैसे बैंक को क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है अकाउंट नंबर और IFSC code, ये दोनों आपको देखने को मिल जाएगा। और आपको यहाँ पर इसके साथ आपका ब्रांच भी देखने को मिल सकता है और बैंक का टाइप क्या है, सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट, वो भी यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसी तरह से आप अपना बैंक अकाउंट नंबर निकाल सकते हैं। फ्रेंड्स ये जो मैं प्रोसेस आपको दिखा रहा हूँ Paytm का, Paytm का जो वर्जन है कौन सा वर्जन का है यहाँ पर वो भी मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं Paytm का जो वर्जन है यहाँ पर नीचे तरफ आप अपना जो प्रोफाइल को क्लिक करने के बाद आपको प्रोफाइल पर वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो प्रोफाइल है यहाँ पर देख सकते हैं प्रोफाइल पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे तरफ आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स आपको नीचे तरफ इस तरह से स्क्रॉल करते हुए नीचे तरफ आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक वर्जन देखने को मिलेगा, देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर देखते हैं वर्जन जो है यहाँ पर ten point three nine point zero है। तो अगर आपका Paytm यही वाला वर्जन होगा तो आप अपना अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड सारा जो मैं यहाँ पर दिखाया हूँ वो आप निकाल सकते हैं। अगर आपका ये वर्जन नहीं होगा तो आप अपना अकाउंट नंबर नहीं निकाल सकते हैं न्यू वर्जन में। तो इसी तरह से आप अपना बैंक अकाउंट नंबर निकाल सकते हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अगर आपको ये जो Paytm का जो नया वर्जन है, ये वाला वर्जन है, अगर आपको डाउनलोड करना है तो किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं उसका भी वीडियो मैं बना चुका हूँ, वो वाला भी वीडियो आप देख सकते हैं। Thank you friend video को अंत तक देखने के लिए। साथ ही साथ मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अगर ये जो अपना अकाउंट नंबर निकाल चुके हैं तो आप एक रुपया सेंड किसी को भी कर दीजिए, हो सकता है कि मुझे भी इसे एक रुपया सेंड कर सकते हैं। अगर आपको करना है तो कर सकते हैं। Thank you friend video को अंत तक देखने के लिए।